दोस्तों, भागवत में राधाजी का नाम क्यों नहीं आता? जानी चौका देने वाली वजह हो भागवत में शूखदेव जी ने राधाजी का नाम नहीं लिया है पर क्या भागवत में सचमुच राधाजी नहीं है? एक संत राधा जी का नाम भागवत में नहीं होने की पीछे इतना सुन्दर कारण देख रहे हैं कि पुरा भागवत राधा मैं हो जाएगा राधा जी का नाम भागवत में ना होने के भाव सुन्दर चित्रण है विद्वान और पंडित लोग कहते हैं कि जिस समाधी भाषा में भागवत लिखी गई और जब राधा जी का प्रवेश हुआ तो व्यास जी इतने डूब गए कि राधा चरितर लिखी नहीं सके सच तो यह है कि यह जो पहले श्लोक में वंद्रा की गई है इसमें श्री कृष्णा आये से श्री का अरत है राधा जी को नमन करना शुकदेव जी पूर्व जन्म में राधा जी के निकुंज के शुक थे निकुंज में गोपियों के साथ प्रमानतमा कीड़ा कर रहे थे शुकदेव जी सारे दिन राधे राधे कहते थे यह सुनकर श्री राध्य ने हाथ उठा कर तोतों को अपनी और बुलाया तोता आया और राध्य जी के चर्णों की वंदना करने लगा राध्य जी ने उसे उठा कर अपने हाथ में ले लिया प्रसन तोता फिर से राध्य राध्य बोलने लगा राध्य जी ने कहा हे शूप अब तुम रादे रादे की स्थान पर कृष्णा कृष्णा कहा करो फ़ा मुझे मुझे से भी अधिक प्रिय है इस प्रकार राधाजी तोते को समझा रही थी कि उसी समय श्रीकृष्णा वहां आ जाते है राधाजी ने उसे कहा कि तोता कितना मधुर बुलता है ऐसा कहते हुए शूप को ठाकुर जी के हाथ में दे दिया राधाजी के द्वार पर राधाराम रटने वाली शूप को सिद्ध भगवान की क्रपा च्छाव प्राप्त हो गई वो उनके हाथ में पहुँचकर धन्नी भागी हुआ इस प्रकार शिराधारानी ने शूप देव जी का ब्रह्म के साथ प्रत्य के संबंद कराया जो ब्रह्म के साथ संबंद कराया वही तो सद्गुरू होता है इसलिए शुकदेव जी की सद्गुरु शिराधर आनी है और सद्गुरु होने के कारण भागवत में राधा जी का नाम नहीं लिया गया है शुकदेव जी ने अपने मुक से राधा अर्थात अपने गुरु का नाम नहीं लिया राधा जी का नाम भागवर में ना आने का एक और कारण भी है जब शूपदेव जी राधा शब्द का चिंतन कर लेते तो वे उसी पल राधा जी के भक्ती भाव में डूप जाते सद्गुरु का चिंतन करो तो डूपना तो साभाविक सी बात है शूपदेव जी शी राधा राणी की भक्ती में डूपते तो कई दिनों तक उस भाव से बाहर ही नहीं आ पाते यह सब पहले हुआ रहा होगा तब शूपदेव जी तो आय थे परिक्षित को भागवत सुराने राजा परिक्षित के पास बचे थी केवल साथ दिन साथ वे दिनोंने तक्ष्यक नाट डसने वाला था फिर यदि राधा नाम सम्रण में शूपदेव जी डूप जाते तो भागवत कथा पूर्ण में कैसे होती इसले शी राधा जी का नाम भागवत में नहीं आया जब राधा जी से शी कृष्ण ने पूछा कि साहित में तुहारी क्या भूमिका होगी तो राधा जी ने कहा मुझे कोई भूमिका नहीं चाहिए मैं तो आपके पीछे हूँ हूँ इसले कहा गया है कि कृष्ण देह है तो राधा प्रान है कृष्ण पल शब्द है तो राधा अर्थ है कृष्ण गीत है तो राधा संगीत है कृष्ण वंशी है तो राधा स्वर है कृष्ण समुद्र है तो राधा तरंग है कृष्ण फूल है तो राधा उनकी सुगंद है इसलिए राधा जी स्लीला शब्द रूप में अद्रश रही शब्द रूप में अद्रश रही और थात उनका नाम शब्दों में ना दर्ज हुआ परंतु उनकी आत्मा वही है राधा कही दिखती नहीं इसलिए उन्होंने राधा जी को इस रूप को नमन किया है एक बार बड़े भाव से समरंड करें राधे राधे ऐसा बार बार बोलते रहेगा राधा राधा आप बोले और अगर आप उल्टा भी बोले तो वह धारा हो जाता है धारा को अंग्रेजी में कहते है करंट भागवत का करंट ही राधा है आपके भीतर संचार भाव जाग जाए वह राधा है जिस दिन आख बंद करके आप अपने चित को शांत कर ले उस शांत स्थिति में राधा नाम लीजेगा यदि आप अशांत हो ता अपने जीवन में मन में राधा राधा बोलिएगा और आप पंदरा मिनिट में अशांत से शांत हो जाएंगे क्योंकि राधा नाम में वह शक्ती है भागवान अपनी सारी संचारी शक्ती राधा नाम में डाल दी इसलिए भागवत में राधा शब्द हो या ना हूँ परन्तु राधा जी भागवत में अद्रिश रूप में वराजमान है